ये दोस्तों बच्चों के डिमांड पर लेकर आया हूँ। <laughs> ये किसी भी ट्रिगोमेट्रिक एंगल का मान कैसे निकालना है सर, इस पे ट्रिक बताइए। तो बच्चों के, बच्चों को याद करने के लिए सर लोग बोलते हैं, बच्चा बोलता है सब। तो मैं बोला कि रुको, मैं इसको तुमको हमेशा हमेशा के लिए याद करा दे रहा हूँ, ठीक है। तो आइए देखते, देखिए कैसे हम लोगों को इस ट्रिक को याद करना है और किसी साइन तीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री, टेन पैंतालीस डिग्री, टेन साठ डिग्री का मान चुटकियों में कैसे हम लोगों को समझ जाना है। देखो बाबू, सबसे पहले आपको क्या करना है कि फिंगर को ओपन करना है और फिंगर को रखना ऐसे है, ठीक है। अपने हाथ को ऐसे देखना है, केवल हाथ देख करके आप वैल्यू बता दोगे, ओके। तो देखो कैसे बताओगे आप, क्या है इसका तरीका। ये जीरो डिग्री है ना, केवल फिंगर काउंट करना है। तो देखो साइन के लिए, साइन के लिए आप इस डायरेक्शन में उंगली गिनोगे, मतलब साइन के लिए अगर साइन साठ डिग्री के लिए तो एक दो तीन इधर उंगली गिनोगे कि उसके बाद कितना उंगली है। और कॉस के लिए ठीक उसके उल्टा, जैसे मान लो कॉस जीरो डिग्री का वैल्यू हमें जब देखना होगा तो इसके उल्टा एंटी क्लॉकवाइज घड़ी के विपरीत दिशा में उंगली गिनना है, छोड़ करके उस कोण को छोड़ करके। तो देखो कॉस जीरो डिग्री के लिए कैसे गिनोगे, एक दो तीन चार, तो अब गिनने आ जाएगा आपको। अब करना क्या है इसमें कि मान लो जैसे कि पूछा है तुमसे कि साइन जीरो डिग्री का वैल्यू क्या होगा, ठीक है, आपको याद नहीं करना है, मैं बार बार बोल रहा हूं। तो साइन जीरो डिग्री के वैल्यू तो इधर देखना है उंगली, तो इसके बाद आपको उंगली दिख रहा है क्या, नहीं दिख रहा है। तो जो भी नंबर आए अगर उंगली का, उसको देखो रूट में लिखना है, अब बटा में हमेशा दो। तो यहाँ जब जीरो लिखोगे, क्योंकि इस जीरो के बाद एक उंगली नहीं है तो जीरो है ना है, तो रूट जीरो बटा दो का वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो। तो साइन जीरो डिग्री का मान क्या हो गया, जीरो। तब आपसे मैं पूछूंगा साइन तीस का वैल्यू बताइए, तो आप बोलिएगा सर साइन तीस के बाद तो एक एक उंगलियां है, तो रूट में एक, आप बट्टा में हमेशा दो, रूट एक का मान आप जानते हो एक होता है या बट्टा में दो। समझ में आया, ठीक है। अब देखिए साइन पैंतालीस का मान, तो कई उंगली है, एक दो, तो आप साइन पैंतालीस का मान जब लिखिएगा साइन पैंतालीस का, तो आप लिख सकते हैं ना रूट दो बटा दो, क्योंकि उंगली कहेगा उसके बाद एक दो, तो यहाँ पे रूट दो को हम लोग क्या लिख सकते हैं बाबू, रूट दो को तो रूट दो ही लिखेंगे, और केवल दो को हम लोग रूट दो गुने रूट दो नहीं लिख सकते हैं। तो एगो कट जाएगा तो ऊपर एक ही ना बचेगा, नीचे दो, तो वैल्यू क्या हो गया एक बटा रूट दो। यहीं से आप कॉसेक का भी वैल्यू बता दोगे। साइन के अपोजिट क्या होता है, कॉसेक होता है ना, तो साइन तीस डिग्री एक बटा दो है, तो कॉसेक तीस डिग्री है पलट जाएगा। जब साइन के अपोजिट होता है क्या, कॉसेक, तो कॉसेक तीस डिग्री का मान क्या हो जाएगा, दो, ऊपर चला जाएगा, ये नीचे चला आएगा। समझ में आया कैसे निकाल रहा हूँ? तब आपका काम है साइन साठ का मान अब बिना याद किए अब बताओगे, ठीक है, गिन लोगे एक दो तीन, तो रूट में तीन बटा दो, तो रूट तीन बटा दो हो गया आंसर। ठीक कॉस को इसके उल्टा चलना है, तो कॉस चाहे और भी ट्रिक है, तो कॉस तीस डिग्री के लिए तो एक दो तीन, तो रूट थ्री बाई टू, जो साइन साठ का मान होगा वो कॉस तीस का होगा। पैंतालीस के लिए दोनों तादात्म्य समान होता है। अब देखो टेन के लिए, अब कुछ बच्चे का जवाब रहेगा कि टेन के लिए सर क्या होगा, तो टेन थीटा बराबर आप क्या जानते हो, साइन थीटा बटा कॉस थीटा जानते हो, जानते हो। तो देखो टेन के लिए मान कैसे निकलेगा, मान लो टेन जीरो डिग्री का मान निकालना है लो, तो साइन जीरो का मान तो आप जान जाओगे ट्रिक से जीरो, जान गए हो कि कोई फिंगर नहीं है, और कॉस जीरो का मान एक, तो जीरो बटा एक, जीरो बटा एक, जरा गौर करो तो जीरो को एक से भाग दोगे तो भाग जाएगा, यहाँ जीरो बटा एक है तो ये तो भाग नहीं, माने नहीं, आप भाग करोगे तो इसका वैल्यू क्या होगा, इसका वैल्यू क्या होगा, जीरो, ठीक है, ये तो आप आ जाएगा। लेकिन अगर यही रहेगा कि कॉट जीरो का बताइए, कॉट जीरो का, तो ये तो पलटेगा, टेन के उल्टा कॉट होता है, तो एक बट्टा जीरो, तो आप एक को जीरो से कई बार पढ़ोगे, जीरो के पर की एक आएगा, आएगा नहीं आएगा, तो ये क्या होगा, not define. समझ में आया? तो आशा करता हूं कि अब आप फॉर्मूला नहीं रटोगे, आपको ये फॉर्मूला बनाने आ जाएगा। Bye my friends.